अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं और ये जो प्रॉब्लम है ये स्टॉप नहीं हो रही है, कंटिन्यू होती जा रही है, मतलब आपके बाल और ज़्यादा और ज़्यादा सफ़ेद होते ही जा रहे हैं, तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक विशेष सब्जी का पाउडर शेयर करने वाली हूँ। ये जो पाउडर आप देख रहे हैं ये एक तरीके की सब्जी का पाउडर है और आयुर्वेदा में इस सब्जी का पाउडर बहुत पुराने ज़माने से यूज़ होता आया है बालों को काला बनाने के लिए और ये जो रेमेडी है वो हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है। लेकिन बस ये है कि आपको पेशेंस रखना होगा। और इस सब्जी का जो पाउडर है ये सिर्फ प्रीमेच्योर हेयर greying को स्टॉप करने का ही काम नहीं करता, ये आपके बालों को काला बनाने का भी काम करता है। और आज की जो वीडियो है ना वो बहुत ही यूनिक है। ऐसी वीडियो मैंने पहले अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर नहीं की है। Premature hair greying को ट्रीट करने का जितना भी तरीका मैं आप लोगों को बताती हूँ वो सारा मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड होता है। जैसे कि मैंने बहुत सारी वीडियोस में बताया है कि मुझे खुद प्रीमेच्योर हेयर greying की प्रॉब्लम थी और अभी आप मेरे बाल देखेंगे तो पूरी तरीके से काले हो चुके हैं और मैं थर्टी प्लस हूँ, मेरी एज थर्टी से ज़्यादा है। मुझे जो प्रीमेच्योर हेयर greying की प्रॉब्लम थी चौदह पंद्रह साल में शुरू हो गई थी और मेरे बहुत सारे बाल सफ़ेद हो गए थे। लेकिन अभी आप देखेंगे तो आपको एक भी बाल सफ़ेद नज़र नहीं आएंगे। आप देखिए, देखिए मैं आपको अच्छे से अपने बाल दिखा रही हूँ। मैंने हीना भी नहीं लगाया है। अगर मैंने हीना लगाया होता ना तो मेरी मांग जो है वो इस तरीके की नहीं दिखती, वो क्या बोलते हैं ऑरेंजेस दिखती है ना। तो आप देखिए मैंने अपने बालों में कोई डाई नहीं लगाई है, केमिकल वाली डाई तो मैं यूज़ ही नहीं करती हूँ और हिना भी मैंने रिसेंटली यूज़ नहीं किया है। हिना तो मैं यूज़ करती हूँ लेकिन रिसेंटली अभी नहीं यूज़ किया है। और आप मेरे बाल देखिए पूरी तरीके से काले हैं। तो आप अपने बालों को वापस से काला भी बना सकते हैं, प्रीमेच्योर हेयर greying को भी ट्रीट कर सकते हैं। जो रेमेडी आज मैं शेयर करने वाली हूँ, जो ये पाउडर शेयर करने वाली हूँ, इसे अगर आप लगाते रहेंगे ना तो साठ साल में कहीं जाके सफ़ेद होना शुरू होंगे, उससे पहले सफ़ेद नहीं होंगे। और जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ इसको आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। आजकल भगवान से ज़्यादा भरोसा लोगों को गूगल पे है। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आप नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आपके लाइक का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और आप में से बहुत सारे लोग मुझे लाइक करते ही नहीं है, पता नहीं क्यों। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। इस vegetable powder को बनाने के लिए आपको ये वाली वेजिटेबल चाहिए। इसको तरोई भी बोलते हैं, तुरई भी बोलते हैं, लूफा बोलते हैं, इंग्लिश में इसको ridge gourd बोलते हैं या फिर चाइनीज़ ओकरा भी बोलते हैं। आपको अगर ये फ्रेश फॉर्म में नहीं मिल रही है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसका जो सीड है वो आपको अमेज़न पे मिल जाएगा, तो इसका सीड भी आप अपने बालों में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब आपको फ्रेश वेजिटेबल मिल रही है तो फ्रेश वेजिटेबल लीजिए और इसको पीसेज में कट कर लीजिए, जैसे मैं कट कर रही हूँ। उसके बाद हमें इसे ड्राई करना है। आप इसको सन ड्राई कर सकते हैं या फिर जब आप ठंडी के दिन में हीटर चला रहे हैं तो हीटर के पास इसको रख दीजिए। बस आप रख दीजिए हीटर के पास, हीटर के ऊपर रखने की ज़रूरत नहीं है, हीटर के पास ही रखिए। हीटर का जो आँच है लगेगा इस पर ना, तो ये धीरे धीरे ड्राई हो जाएगा। तो इसको मैं क्या करती हूँ कि इस तरीके का जो कॉटन का कपड़ा होता है उसमें रख देती हूँ और इसी के साथ पोमीग्रेनेट यानी अनार का छिलका भी रख देती हूँ। यहाँ पे अनार का छिलका भी हमें चाहिए होगा।
तो अनार का छिलका और इसको रख दूंगी। आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से ड्राई हो चुका है। इस वेजिटेबल के अंदर एक्टिव एंजाइम्स होते हैं जो कि हमारे बालों का पिगमेंट लॉस रोकते हैं, मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करते हैं हेयर फॉलिकल में, जिसकी वजह से बाल वापस से काला होना शुरू हो जाते हैं। अनार के छिलके में बहुत सारे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं और बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारे हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है और बालों को वापस से काला बनाता है और साथ ही साथ ये हेयर ग्रोथ भी प्रमोट करने का काम करता है। क्या करना है आपको, इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से ड्राई कर लेना है, जिस तरीके से मैंने कर लिया है। आप देख सकते हैं ये दोनों ही चीज़ें बहुत ही अच्छे से ड्राई हो चुकी हैं। अभी इसमें कुछ और बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऐड होंगे जिन्हें इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है अगर आप इस पाउडर को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो। इसके पाउडर को इस्तेमाल करने का दो बहुत ही अच्छा तरीका मैं बताने वाली हूँ, तो पूरी वीडियो देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो इस पाउडर को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बनाएगा वो है सरसों। जो काली वाली सरसों आती है, बेसिकली आपको इसी का इस्तेमाल करना है। सरसों के सीड के अंदर बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, बहुत सारे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है। सरसों आपके बालों में पिगमेंट को प्रिजर्व करने का काम करता है, जिसकी वजह से बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते और साथ ही साथ ये मेलानिन के प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करता है आपके हेयर फॉलिकल में, जिसकी वजह से जो बाल सफ़ेद हुए रहते हैं वो वापस से काला होना शुरू हो जाते हैं। इन सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन स्पेशली एक साथ मिल के बहुत ही अच्छे से काम करता है, स्पेशली बालों के पिगमेंट के ऊपर, बालों के मेलानिन के ऊपर। और साथ ही साथ ये सारी चीज़ें आपके हेयर ग्रोथ के लिए भी बहुत कमाल की हैं। पहले के ज़माने में लोग सरसों का तेल लगाते थे, इसीलिए क्योंकि सरसों का तेल बहुत ही गुणों से भरा हुआ है, सफ़ेद नहीं होने देता आपके बालों को जल्दी। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है कलौंजी सीड। कलौंजी सीड आपके बालों का पिगमेंट लॉस भी रोकता है, आपके बालों में पिगमेंट प्रिजर्व भी करता है और साथ ही साथ पिगमेंट को प्रोड्यूस करने का भी काम करता है, जिसकी वजह से आपके बाल काले हो जाते हैं। अगर आपको डाउट होना तो आप गूगल पे सर्च करके एक बार देख लीजिएगा कलौंजी सीड कितनी इफेक्टिव है आपके बालों के लिए, फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको कलौंजी सीड क्यों यूज़ करना चाहिए। आपको यहाँ पे दो तीन चम्मच के बराबर कलौंजी सीड ले लेना है। उसके बाद फेनुग्रीक सीड भी लेना है। फेनुग्रीक सीड भी आपके बालों को काला बनाने का काम करती है, बालों से डैंड्रफ को ख़त्म करती है और भी इसके बहुत सारे फायदे हैं। बालों को काला बनाने में भी फेनुग्रीक सीड का बहुत बड़ा रोल होता है, तो आपको फेनुग्रीक सीड भी यहाँ पे ज़रूर ऐड करना है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपके बालों को काला बनाने में बहुत पावरफुल है और मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको ये बात पता है, है ना। आंवला आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, ये बात आप सभी लोगों को पता होगा। अगर आप आंवला का रेगुलर बेसिस पे यूज़ करेंगे तो आपके बाल काले हो जाएंगे, जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे। आपको एक मुट्ठी के बराबर आंवला ले लेना है। अच्छा, जो जो चीज़ें मैं यहाँ पे साबुत यूज़ कर रही हूँ, खड़ा यूज़ कर रही हूँ, अगर वो सारी चीज़ें आपके पास पाउडर फॉर्म में हैं तो आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अब यहाँ पे मैं ड्राई करी लीफ यूज़ कर रही हूँ। करी पत्ता आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और ये जो चीज़ें हैं वो ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको पता भी चल जाएगा। बहुत सारे लोग इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करके फ़ायदा भी उठा चुके हैं। तो अब आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों के अंदर अगर थोड़ा मोड़ा मॉइस्चर होगा तो ये पाउडर ख़राब हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, इसको एक बार धीमी आंच पे रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के लिए आपको लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल करना है स्पेशली, क्योंकि जो लोहे की कढ़ाई होती है ना, ये हमारे बालों को काला भी बनाने का काम करती है और साथ ही साथ ये हमारे जो भी चीज़ें आप लोहे की कढ़ाई में भूनते हैं या फिर बनाते हैं वो आयरन फोर्टिफाइड हो जाता है और आपके हेयर फॉलिकल्स को एक्स्ट्रा आयरन भी मिल जाता है। और आयरन तो हमारे बालों के लिए दवा की तरह है। जब तक हमारे शरीर में और हमारे बालों को आयरन नहीं मिलेगा तब तक काम नहीं बनेगा, हमारे बाल काले भी नहीं होंगे और झड़ेंगे भी। इसलिए आपको आयरन के बर्तन में इसको बहुत थोड़ी देर के लिए रोस्ट कर लेना है, एकदम धीमी आंच पे। बस ये बर्तन गर्म हो जाए और दो मिनट के लिए इसको आप लगातार चलाते रहिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि गैस बंद कर देना है, लेकिन जब तक कढ़ाई गर्म है तब तक आपको इसे बाहर नहीं निकालना है इन सारी चीज़ों को। तो हमें इन सारी चीज़ों को कढ़ाई में ही छोड़ देना है। जब कढ़ाई ठंडी होगी तो ये सारी चीज़ें भी ऑटोमेटिकली ठंडी हो जाएंगी, ठीक है। तो हमें क्या करना है ना, बस थोड़ी देर के लिए इसे रोस्ट करना है। जैसे कि मैंने बताया कि इसमें जो मॉइस्चर है बस वो ख़त्म हो जाए, नहीं तो हमारा पूरा पाउडर ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अभी आप देखिए मैंने इसको इसी पे ऐसे ही छोड़ दिया था, अभी ये पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब क्या करना है आपको कि इन सारी चीज़ों को एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। फिर उसके बाद इसे क्या करना है कि आपको ग्राइंडर में डालना है। ग्राइंडर में डालने के बाद इसका एकदम बारीक सा पाउडर बना लेना है। एकदम बहुत ही अच्छा सा पाउडर बन के तैयार हो जाएगा। पाउडर बन के तैयार हो गया। इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आगे बताऊंगी। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि देखिए आप ये पाउडर लगाएंगे, उसको लगाने का तरीका तो मैं बताऊंगी ही, लेकिन आपको क्या नहीं करना है, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो प्रीमेच्योर हेयर greying को ट्रिगर करती हैं, प्रीमेच्योर हेयर greying कॉज करती हैं, बालों को समय से पहले सफ़ेद बना देती हैं। अगर आप उन सारी चीज़ों का ध्यान नहीं देंगे तो आपके बाल लगातार सफ़ेद होते ही जाएंगे। इसीलिए बोला गया है ना, prevention is better than cure. तो इसीलिए जो आगे मैं बताने वाली हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। जो चीज़ें मैं बताने वाली हूँ वो बहुत काम की चीज़ें हैं, ऐसे ही मैं कुछ भी नहीं बोलने वाली हूँ, तो इसलिए ध्यान से सुनिएगा। अभी इसको मैंने कांच के बॉटल में भर लिया है, इसको स्टोर करके पूरे दो तीन महीने रख सकते हैं आप। देखिए प्रीमेच्योर हेयर greying के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। उनमें से एक रीज़न होता है पुअर न्यूट्रिशनल डाइट। अगर आपकी डाइट हेल्दी नहीं है तो एक्सटर्नल एप्लीकेशंस उतने मैटर नहीं करते, इसलिए आपको अपनी डाइट का खास ख्याल रखना है। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइए और मेरी वीडियो सर्च करिए, आपको बहुत सारी हेल्दी हेल्दी रेसिपीज मिल जाएंगी जिनके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होंगे, जिसे कंज्यूम करने से आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। Premature hair greying का जो दूसरा रीज़न होता है वो होता है बहुत सारे ट्रीटमेंट अगर आप अपने बालों में कराते हैं, हीट ट्रीटमेंट कराते हैं, केमिकल ट्रीटमेंट कराते हैं, ऐसे चीज़ों का यूज़ करते हैं जो आपके बालों के लिए हानिकारक हैं, तो आपके बाल समय से पहले सफ़ेद होने लगेंगे। और तीसरा रीज़न होता है स्ट्रेस। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं ना तो उससे भी बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं।
तो जो चीज़ें मैंने बताई उन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इस पाउडर को इस्तेमाल करने का तरीका मैं आप लोगों को बता रही हूँ। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये ऑयल है। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, लेकिन अगर बालों को काला बनाने की बात आए तो दो ऑयल बहुत इफेक्टिव होते हैं, सरसों का तेल और दूसरा कलौंजी ऑयल। दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल ठंडी का दिन है तो आप कोकोनट ऑयल यूज़ नहीं कर सकते, अगर गर्मी का दिन है तो आप कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए मैंने कलौंजी ऑयल लिया है। कलौंजी ऑयल में ही मैं इस पाउडर का एक दो चम्मच डाल दूंगी। उसके बाद मैं इसको इन्फ्यूज़ होने के लिए 20 दिन के लिए छोड़ दूंगी। और ये ऑयल का प्रिपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑयल आप ज़रूर बनाइएगा, ठीक है। तरोई का ऑयल आपने बहुत सारी वीडियो देखा होगा यूट्यूब पे, लेकिन ये जो ऑयल बनाने का तरीका है ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसमें ना वेजिटेबल का कोई गुण नष्ट हुआ है ना ही इस ऑयल का। अगर आप गर्म करते हैं चीज़ों को तो चीज़ों का जो गुण होता है वो ना वो ख़त्म हो जाता है, या फिर ख़त्म नहीं होता है तो भी हाफ हो जाता है। इसीलिए ये जो तरीका है वो बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है। इसको इन्फ्यूज़ होने के लिए 20 दिन के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद ही आप इसे इस्तेमाल करिएगा। अब देखिए एक बहुत ही अच्छा सा हेयर मास्क मैं शेयर करने वाली हूँ। ये जो हेयर मास्क है इसको और ऑयल को दोनों ही चीज़ों को आपको यूज़ करना है। मतलब ऑयल लगाइए, शैम्पू से हेयर वॉश करिए, उसके बाद जब भी आपको हफ्ते में टाइम मिलता है ये हेयर मास्क लगाइए। इसमें एक चीज़ आपको और ऐड करना है, ये पाउडर ले लिया आपने, तब इसमें आपको क्या करना है कि कॉफ़ी पाउडर भी ऐड करना है। जो Vegetable Powder है उसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिएगा। मैंने तीन चार चम्मच के बराबर लिया था। जितने बालों की लेंथ है, जितने घने हैं आपके बाल, उसी हिसाब से चीज़ों की क्वांटिटी रखनी होती है। दो चम्मच मैंने कॉफ़ी पाउडर ऐड किया। कॉफ़ी पाउडर भी आपके बालों में मेलानिन को रिप्रोड्यूस करने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और आपके बालों को काला बनाने का काम करता है। अब आपको क्या करना है, गर्म पानी ऐड करना है, ठंडा पानी नहीं ऐड करना आपको, गर्म पानी ऐड करना है ताकि जो चीज़ें हैं ना वो बहुत अच्छे से एक्टिवेट हो जाएं और जो भी गुण हैं उनके अंदर वो बहुत ही अच्छे से रिलीज होना शुरू हो जाए। गर्म पानी क्या करता है ना कि जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनको बहुत जल्दी एक्टिवेट कर देता है और उनका जो इसेंस होता है वो पूरा का पूरा निकल के आ जाता है। इसीलिए इसको गर्म पानी में भिगोइए, रात भर के लिए छोड़ दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग आप देख सकते हैं पानी का कलर चेंज हो गया है और जो हमारा हेयर मास्क है वो ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गया है, लेकिन पूरी तरीके से नहीं बना है। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं और ऐड करूंगी जो आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, और ये है फ्रेश आंवला। आप चाहें तो इसे ऐड करें, चाहे तो स्किप भी कर दें, क्योंकि हमने इसमें आंवला ऑलरेडी ऐड किया है। लेकिन अगर आपके पास फ्रेश आंवला है तो ज़रूर यूज़ करिएगा, क्योंकि फ्रेश आंवला की बात अलग ही होती है। ये आपके बालों में जाके बहुत ही अच्छा सा मैजिक करता है, ये आपके बालों को काला भी बनाता है, हेयर ग्रोथ भी प्रमोट करता है।
तो दो आंवला मैं लूँगी फ्रेश और उसको अच्छे से ग्रेट कर लूँगी कद्दूकस पे। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को मसलिन क्लॉथ की हेल्प से स्ट्रेन कर लेना है। अब इसको ग्राइंड ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी झंझट नहीं है इस हेयर मास्क में, बहुत आसानी से ये बन के तैयार हो जाता है। इसका मेन काम हमारी स्कैल्प में है, पूरे बालों की लेंथ में भी आप इसे लगा सकते हैं, लेकिन इसका जो मेन काम है वो हमारे स्कैल्प में ही है, क्योंकि हमारे हेयर फॉलिकल्स, बालों की जड़ें स्कैल्प में ही होती हैं, तो मेन फोकस हमारा स्कैल्प होगा। देखिए ये जो हमारा हेयर मास्क है वो बन के तैयार हो गया। इसकी कंसिस्टेंसी आप देखिए कितनी अच्छी है, और इसकी कंसिस्टेंसी इतनी अच्छी आपको पता है क्यों हुई है, क्योंकि हमने इसमें फेनुग्रीक सीड ऐड किया था। अगर हमने इसमें फेनुग्रीक सीड ऐड नहीं किया होता तो ये बहुत ही लिक्विड ही होता है, एकदम पानी जैसा होता। तो फेनुग्रीक सीड को ऐड करने के बहुत सारे फायदे हो जाते हैं। एक तो ये आपके हेयर मास्क की कंसिस्टेंसी एकदम ब्रिलियंट कर देता है, दूसरा ये आपके बालों को काला भी बनाता है, हेयर ग्रोथ भी प्रमोट करता है और बालों को नरिश करने का काम करता है, मॉइस्चराइज करने का काम करता है, स्कैल्प को हेल्दी भी बनाता है बहुत ज़्यादा। इसको हाथों की मदद से ही अपने पूरे स्कैल्प में मैं लगा लूँगी और पूरे बालों की लेंथ में भी लगा लूँगी अगर बचेगा तो, लेकिन पहले स्कैल्प को कवर कर लेना है। आप देख सकते हैं आपको मेरे एक बाल भी सफ़ेद नज़र नहीं आ रहे होंगे, और ऐसा नहीं है कि मैं डेली कोई डाई लगा रही हूँ या फिर हिना लगा रही हूँ, इंडिगो लगा रही हूँ, ये किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं होगा कि कोई डेली लगाए। अगर आपके बाल बहुत सफ़ेद होंगे तो डाई लगाओ, हिना लगाओ, वो थोड़े दिन में दिखाई देने ही लगते हैं। इसीलिए मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि अगर आप पूरा ट्रस्ट करके मेरी रेमेडीज़ को फॉलो करेंगे तो आपके बालों में बहुत सारे फ़ायदे होंगे। और ये बात मैं आपको इतने कॉन्फिडेंस से इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि मुझे खुद भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आप मेरे बाल देखिए पूरी तरीके से काले हैं, जबकि कुछ साल पहले मेरे बहुत सारे बाल सफ़ेद थे। तो जब मेरे सफ़ेद बाल वापस से काले हो सकते हैं तो आपके क्यों नहीं हो सकते। इसको लगाइए, दो घंटे छोड़िए, उसके बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लीजिए।
देखिए, अगर आप अपने बालों का बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं, ऐसी चीज़ें लगाते हैं जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करती हैं, तो आपके बाल 60, 65, 70 साल में जाके सफ़ेद होना शुरू होते हैं। जल्दी आपके बाल सफ़ेद भी नहीं होते। अगर आप कुछ भी नहीं करते अपने बालों में तो आपके बाल डेफिनेटली 35 तक सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं नेचुरल तरीके से। जैसे कि मैंने बताया कि आपको अपने प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट करने के लिए, बालों को वापस से काला बनाने के लिए डाइट का खास ख्याल रखना होगा। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ये winter special hair growth powder share किया है। इस पाउडर के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं जो आपके बालों को काला भी बनाते हैं और बालों को ग्रो होने में भी हेल्प करते हैं। तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये थी मेरी आज की वीडियो। इस तरीके की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर अच्छी लगी तो। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे ओवरनाइट सीरम शेयर किए हैं जो आपके बालों को वापस से काला बनाने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं जो स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रही है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।